जो सबूत वहाँ से मिले हैं वह सिद्ध करता है कि सत्रहवीं सदी से पहले वो हिंदू मंदिर था।
जो रिपोर्ट आया है, मुस्लिम पक्ष इस चीज़ को समझ गया है और उसको शांतिपूर्वक भाईचारा बनाए रखने के लिए बनारस का उनको हिंदू पक्ष को सौंप देना चाहिए।
जैसे अयोध्या का परिणाम आया है वैसे ही काशी का, क्योंकि जो राजनीतिक दल हैं वो नहीं चाहते हैं कि इसका समाज निस्तारण करे।
ये पहले से सिद्ध था कि मंदिर तोड़ करके मस्जिद बनाई गई है, इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि वे स्वतः हिंदू के पक्ष में उसको सौंप दें।
सील वजू खाने को छोड़कर ज्ञानवापी परिसर का सर्वे करीब करीब बानवे दिन चला और रिपोर्ट पक्षकारों के हाथ में आई। उसके बाद हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रिपोर्ट की जानकारी दी और ये बताया कि ज्ञानवापी परिसर में जो मस्जिद है वो सत्रहवीं शताब्दी में पहले मंदिर हुआ करता था, मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई है और जो तमाम साक्ष्य मिली हैं वो साक्ष्य इसी ओर इशारा कर रहे हैं कि वहाँ पहले एक भव्य हिंदू मंदिर था जिसको तोड़कर मस्जिद बनाई गई है। उसके बाद से बनारस में क्या स्थिति है, बनारस के लोगों में इसको लेकर क्या प्रतिक्रिया है, ये समझने के लिए हम बनारस के लोगों के बीच में हैं। ठंड का माहौल है, लोग कह रहे हैं कि पाँच छः साल के बाद ऐसी ठंडी पड़ी है, अच्छी खासी ठंड पड़ रही है, लेकिन इसी बीच जो रिपोर्ट आई है वो बनारस में एक तरीके से गर्माहट पैदा कर रही है। अरविंद जी, आप ही से बात शुरू करेंगे। जो ASI की रिपोर्ट है अब वो सार्वजनिक हो गई है, इस रिपोर्ट का क्या मतलब है और ये रिपोर्ट आगे की कार्रवाई में, आगे की लड़ाई में कितना बड़ा योगदान देगी, इसका क्या महत्व रहेगा?
किसी मुकदमे का आधार साक्ष्य एवं गवाह होते हैं। जो सबूत वहाँ से मिले हैं वह सिद्ध करता है कि सत्रहवीं सदी से पहले वो हिंदू मंदिर था और जिस तरह से जो है रिपोर्ट आई है उसके आधार पे कहा जा सकता है कि हिंदू पक्ष में ही फैसला जाएगा और मंदिर है, मंदिर था और मंदिर है का ही निर्णय आएगा, चाहे सुप्रीम कोर्ट तक मुकदमा लड़े।
जो साक्ष्य मिले हैं, पिलर्स की बात हुई है कि भग, वो जो पिलर्स हैं वो उसमें अभी भी वो सारी विशेषताएं हैं जो हिंदू मंदिरों में होती हैं। बहुत महत्वपूर्ण तथ्य निकल कर आया कि जो पश्चिमी दीवार है मस्जिद की वो भी प्राचीन हिंदू मंदिर का ही हिस्सा है। ये सारी जो विशे-, विशेषताएं हैं रिपोर्ट की, इनका क्या मतलब है?
अब उसमें स्वास्तिक का निशान है, गणेश जी हैं और शंकर भगवान का एक शिवलिंग भी प्राप्त हुआ है। इन सारी चीज़ों को देखकर ये लगता है कि नहीं है, मंदिर था और आज भी मंदिर है और पश्चिमी छोर की तो पूरी दीवारें मंदिर के मंदिर के आकार का है। तो इसमें किंतु परंतु अब लेकिन नहीं रह गया है और इसमें सबसे बड़ा अच्छा होगा कि मुकदमेबाजी छोड़कर मुस्लिम पक्ष इसको बात को स्वीकार करते हुए हिंदुओं को सौंप दे।
चलिए, जैसा कि इन्होंने कहा कि बेहतर तो यही होगा कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट हो जाए, क्योंकि अब तो ASI की रिपोर्ट भी सामने आ गई है। आपको क्या लगता है कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए मुस्लिम पक्ष को प्रेशर में लाने में ये कामयाब हो सकता है? ये रिपोर्ट, उस पर बातचीत होनी चाहिए।
ऐसा है कि जो रिपोर्ट आया है उस रिपोर्ट के आधार पर जो साबित हो रहा है वहाँ कि पहले से मंदिर था, तो हमारे समझ से हिंदू पक्ष और को तो एकदम पहले से विश्वास था कि वहाँ मंदिर था। मुस्लिम पक्ष भी अंदर अंदर अपने उस तरफ सोच रहे हैं और सोचना भी चाहिए कि इसको हिंदू पक्ष को सौंप दें और वहाँ भव्य मंदिर का जो भी रूप है वो रहे, ताकि इस विवाद को बढ़ाने से कुछ नहीं होने वाला है। रिपोर्ट के आधार पर जो रिपोर्ट आया है, मुस्लिम पक्ष इस चीज़ को समझ गया है और उसको शांतिपूर्वक भाईचारा बनाए रखने के लिए बनारस का उनको हिंदू पक्ष को सौंप देना चाहिए।
आपको लगता है कि काशी भी अयोध्या की राह पर ही है, या आपको लगता है कि नहीं, काशी अयोध्या से इतर एक अलग एक ऐसा एक उदाहरण पेश करेगा, विशेष रूप से मुस्लिम पक्ष को लेकर, कि आउट ऑफ कोर्ट वो सेटलमेंट के लिए सोच सकते हैं, या काशी भी अयोध्या की राह पर है?
सबसे बड़ी बात यह है कि आप साफ तौर पे ये देख सकते हैं कि जैसे अयोध्या का परिणाम आया है वैसे ही काशी का, क्योंकि जो राजनीतिक दल हैं वो नहीं चाहते हैं कि इसका समाज निस्तारण करे, वो चाहते हैं कि कोर्ट के द्वारा ही, कोर्ट से फैसला आने का एक मजबूत पहलू ये होगा कि उस पर बाद में सवाल नहीं उठाए जा सकते हैं। और जहाँ तक काशी की बात है तो यहाँ तो कण-कण में शंकर विराजमान है, तो वो तो मंदिर रहा है, इसमें कोई जिस तरह से इतिहासकारों ने तमाम ऐसे बुद्धिजीवियों जीवियों ने उसको अपने निजी लाभ के लिए दुष्प्रचारित किया था, उसका ये नया जो ये आया है, फैसला आया है कोर्ट का, ये साबित करता है कि वहाँ पे मंदिर रहा है और इसमें कोई दो राय नहीं कि वहाँ मंदिर नहीं रहा है। और जितना जल्दी जनमानस ये स्वीकार कर ले उतना काशी का भला होना तय है।
जनमानस स्वीकार करेगा? आपको लगता है कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट संभव है, या अब ऊपर की अदालत में लोग जाएंगे?
ये तो ऊपर की अदालत में ही जाएंगे। मुस्लिम जान रहा है कि ये मंदिर है। उसके बाद अभी जो साक्ष्य मिले उसमें दो अर्घा को इन लोगों ने मकबरा बना दिया था। मकबरा जब उसको तोड़ा गया तो उसमें शिवलिंग और अर्घा मिला। तो इनको मालूम था कि मंदिर है, तो ये मानेंगे नहीं, ये तो आगे तक जाएंगे।
आगे तक जाएंगे।
हाँ, ये मान।
चलिए, इसी बीच चाय भी आ गई है, तो चाय के साथ चर्चा करने का अपना आनंद है। हम और भी कई लोग हैं, उनसे बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे ये बताइए सर कि बनारस के लोगों को तो पहले से भरोसा था, हाँ, लेकिन बावजूद इसके कि एक वैज्ञानिक जांच हो जानी चाहिए, लोग ये भी मान रहे थे, तो अब तो वैज्ञानिक जांच की रिपोर्ट भी आ गई है, जीपीआर टेक्निक से भी ये जांच हुई है। क्या असर होगा आगे की अदालत में लोग जाएंगे, मुस्लिम पक्ष के लोग, या आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का रास्ता निकल सकता है?
ये पहले से सिद्ध था कि मंदिर तोड़ करके मस्जिद बनाई गई है, इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि वे स्वतः हिंदू के पक्ष में उसको सौंप दें।
लगता है कि ऐसा संभव है क्या?
क्यों नहीं संभव है? जिस हिसाब से ASI की रिपोर्ट है, सारी चीज़ें देखी जा रही हैं, उस हिसाब से पूर्ण रूप से मैं सहमत हूँ कि ये शुभ काम होगा ही।
आपको क्या लगता है भाई साहब, आपकी क्या राय है?
बात भाई एकदम सही बात है। जो पुराने लोगों के अनुसार और मुस्लिम पक्ष को तो जान लेना चाहिए कि ये समझ लेना चाहिए कि पहले ही उनकी समुदाय द्वारा ही मंदिर को तोड़ के मस्जिद बनाया गया था। ये खुले देखा जा सकता है और जो ऐसा एक रिपोर्ट आया है उसके आधार पे और हम ये उनको छोड़ देना चाहिए, वहाँ मंदिर पूर्ण रूप से बन के तैयार होना चाहिए, यही होना चाहिए।
चलिए, तो तमाम लोग अपनी अपनी राय रख रहे हैं। अरविंद भैया, एक लास्ट आपसे सवाल ले लेते हैं। लोगों ने कहा आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए कोशिश होनी चाहिए, मुस्लिम पक्ष को आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के बारे में सोचना चाहिए, लेकिन जो जानकारी मिल रही है कि मुस्लिम पक्ष के वकील ये कह रहे हैं कि मलबा जब हटा तो दो मज़ारें निकल कर आ गईं, तो हमारा दावा और मजबूत होता है। आपको लगता है कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट ये सिर्फ कल्पना भर है, आगे की लड़ाई अभी ऊपरी अदालत में लड़ी जाएगी?
मुस्लिम पक्ष चाहे हाई कोर्ट जाए चाहे सुप्रीम कोर्ट जाए, उससे उसको कहीं से रिलीफ मिलने वाली नहीं है। मैं तो ये चाहूँगा और आग्रह करूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि अगर हो सके तो उसको राजनीति का मुद्दा न बनावे लोग, चुपचाप मार करके हिंदू पक्ष को सौंपते हुए भव्य काशी का जो विश्वनाथ मंदिर है उसको उसी रूप में रहने दें।
चलिए, तो यहीं पर हम अपनी चर्चा को समाप्त कर रहे हैं। धर्म आस्था का विषय है, इसको न्यायालय का विषय नहीं बनाना चाहिए। जब जीपीआर टेक्निक से सर्वे हुआ, रिपोर्ट सामने जिस तरीके से आया है, तो मुस्लिम पक्ष को आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के बारे में सोचना चाहिए, ये लोगों का कहना है। लेकिन अभी लड़ाई लंबी है, लेकिन बावजूद इसके जो ASI सर्वे की रिपोर्ट है वो एक वैज्ञानिक पद्धति से सर्वे की हुई रिपोर्ट है और आगे चाहे हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच तक अभी अगर मामला जाता है तो भी इन जगहों पर, इन न्यायालयों में ये ASI की जो रिपोर्ट है वो मील का पत्थर साबित होगी। Amit Singh, TV9UP, Varanasi.